So hello everyone, welcome back to my YouTube channel, myself Arnav. और यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारा Amrita विश्वा कॉलेज, जो काफ़ी डिसेंट कॉलेज हमें देखने को मिल जाएगा। इसके बाद सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे, चाहे वो कट ऑफ हो गया, प्लेसमेंट हो गया, हॉस्टल हो गया, और भी जो सारी चीज़ें होती है कॉलेज के बारे में सब कुछ डिटेल में कवर करेंगे। So make sure you subscribe to the channel, video को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, जो जो सारी फैसिलिटीज़ होती है वो सब कर दो, ठीक है। स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। इस पर और इस चैनल पर और भी कॉलेज रिव्यू वगैरह आते रहेंगे। सो यार इसलिए सब्सक्राइब करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, फटाफट सब्सक्राइब कर दो। बढ़ता अपने कॉलेज रिव्यू में, तो Amrita विश्वा हमारा नाइनटीन नाइनटी फोर में स्टैब्लिश हुआ था, प्राइवेट कॉलेज और 130 एकड़ की बड़ा जगह पे तुम्हें कॉलेज देखने को मिल जाएगा। बात करें इसमें कितना दूर है ये एयरपोर्ट से, तो 30 किलोमीटर दूर है कोयम्बटूर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, और हमारा जो रेलवे स्टेशन से 1 किलोमीटर दूर है, बिल्कुल ही पास में है, ठीक है। बात करते हैं इसकी रैंकिंग की, तो यार सारी रैंकिंग मैंने डाल दी। हम बात करेंगे एन आई एफ रैंकिंग की, तो एन आई एफ रैंकिंग 2022 में इसको 16 मिली हुई थी, जो 2021 में 12 थी, तो मतलब बेसिकली तुम्हारी रैंकिंग गिर गई 4, मतलब 12 से 16, ठीक है। बाकी रैंकिंग तुम यहाँ पर देख सकते हो वीडियो पॉज कर कर। बात करते हैं मोड ऑफ Admission की, तो इनका एक अपना एग्जाम होता है ए ट्रिपल ई कर कर, ठीक है। उसमें 70% सीट वैसे भरी जाती है और जेई मेन के थ्रू इनमें 25% सीट भरी जाती है। इसमें डायरेक्ट मोड ऑफ Admission भी देखने को मिल जाएगा, जिसके लिए Getcollegeadmission.com का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे सारी डिटेल्स तुम्हें दिख रही होगी, ठीक है। और इंडिया के कोई और टॉप प्राइवेट कॉलेज में तुम्हें direct admission चाहिए तो तुम इनसे जाके बात कर सकते हो, तुम्हारी पूरी हेल्प करा देंगे। बढ़ते अपने कोर्स ऑफर की तरफ, तो काफ़ी सारे कोर्स तुम्हें यहाँ देखने को मिल जाते हैं। एरोस्पेस इंजीनियरिंग हो गया, ऑटोमेशन हो गया, केमिकल हो गया, सिविल हो गया, कंप्यूटर साइंस में भी काफ़ी सारी ब्रांचेस तुम्हें देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे computer and communication, computer science engineering, artificial intelligence specialisation में आ जाती है हमारी, साइबर सिक्योरिटी आ जाती है, ई सी तुम्हारे को देखने को मिलती है। ये सारी ब्रांचेस थी। अगर बात करूँ सीट मैट्रिक्स की, तो एरोस्पेस की तुम्हें 60 देखने को मिलेगी। बात करें मेन कंप्यूटर साइंस की, तो तुम्हें 60 कंप्यूटर एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की देखने को मिलेगी। Computer science engineering without any specialisation तुम्हें 360 देखने को मिलेगी, और विद स्पेशलाइजेशन तुम्हें 60 एंड 60 देखने को मिलेगी। तो बेसिकली तुम्हारी टोटल सीट 1320 होती है, जिसमें से अप्रॉक्सीमेटली 500 से 600 सीटें जो है वो कंप्यूटर साइंस की है, ठीक है। 360 तुम्हारी वैसे बिना किसी स्पेशलाइजेशन के हो गई, और 60 60 60 180 तुम्हारी वैसे हो गई, तो टोटल तुम्हारी 500 से 600 सीट जो है वो कंप्यूटर साइंस की है। तो कॉम्पिटिशन टफ रहेगा इसमें थोड़ा प्लेसमेंट के टाइम पे, ठीक है। बात करें इसकी कट ऑफ की, तो तुम्हें अपने यहाँ पर दिख रही होगी ये थ्रू ए ट्रिपल ई है और जेई मेन के थ्रू है, ठीक है, क्लोजिंग रैंक, ठीक है। यहाँ पे तुम पॉज कर कर देख सकते हो वीडियो। ये रही बाकी ब्रांचेस की, ठीक है। और ये EC mechanical and automation and robotics की तुम्हें कट ऑफ दिख रही होगी। बात करते हैं इसके फीस स्ट्रक्चर की, तो यार ये थोड़ा वेरी कर जाता है यहाँ पे, क्योंकि तुम्हारे को 1,25,000 से लेके 4.5 लाख तक फीस देखने को मिल जाती है, डिपेंड करता है तुम्हारी ब्रांच पे। बात करें एक कोएशन मनी होती है 10,000 की जो रिफंडेबल होती है, ठीक है। बात करें हॉस्टल फीस की, तो तुम्हारी टोटल 1,13,000 बैठती है। ब्रेकअप तुम्हें यहाँ दिख रहा होगा, ठीक है। मेस फीस होती है, हॉस्टल फीस होती है, और इसमें कोएशन मनी होती है जो रिफंडेबल होती है। तो बेसिकली तुम्हारी 10,000 हॉस्टल फीस में रिफंडेबल है और 10,000 तुम्हारी इंस्टीट्यूट फीस में रिफंडेबल है, तो 20,000 तुम्हारी रिफंडेबल फीस होती है। बात करते हैं इसमें कैसे कैसे तुम्हारे ब्रांचेज है। जो ग्रुप ए में तुम्हारी सारी कंप्यूटर साइंस की ब्रांचेज है और ई सी है, ठीक है।
तो तुम्हारी ग्रुप ए में सारी कंप्यूटर साइंस की ब्रांचेज है जिसकी तुम्हें तीन लाख पच्चीस हज़ार फीस देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये तुम्हारी तीन लाख पच्चीस हज़ार की अगर तुम कंप्यूटर साइंस लेते हो तो चार साल के पूरे टेनर में तुम्हारी ये बैठी, तुम्हारी कुछ तेरह लाख के अराउंड बैठ गई और चार लाख का हॉस्टल, तो सत्रह से बीस लाख के अराउंड तुम्हारी पूरी बीटेक खत्म होते हुए नजर आएगी। अगर तुम्हें जीरो स्कॉलरशिप मिलती है एक तरीके से अगर हम मान ले विदाउट एनी रेगुलर फीस, तो साढ़े तीन लाख तुम्हारी अप्रॉक्सीमेटली फीस बैठती है, ठीक है। ग्रुप बी में हमारी ये सारी ब्रांचेज आती है, ठीक है। अब इसकी फीस हमारी बैठती है तीन लाख, चार साल के तुम्हारे बारह लाख हो गए, ज़्यादा अंतर नहीं है, पच्चीस हज़ार का ही अंतर है। ग्रुप सी में आती है हमारी एरोस्पेस, केमिकल और सिविल, जिसकी फीस तुम्हें देखने को मिल जाएगी रेगुलर फीस ढाई लाख के अराउंड तुम्हें देखने को मिल जाएगी इसकी regular fees without any scholarship, ठीक है। बात करते हैं अब स्कॉलरशिप की, तो यहाँ पे तुम्हें सारी स्कॉलरशिप दिख रही होगी, इसमें एक hundred percent tuition fees waiver देखने को मिल जाएगा Amrita चांसलर स्कॉलरशिप के थ्रू, ठीक है। और एक मेरिटोरियस स्कॉलरशिप भी होती है, और इसमें मेरिटोरियस स्कॉलरशिप ही तुम्हें दूसरी देखने को मिलेगी जिसमें तुम्हें सेवेंटी फाइव और फिफ्टी परसेंट फीस वेवर देखने को मिलेगा। बात करें इसके हाईएस्ट पैकेज की, तो वो बीस लाख के अराउंड तुम्हें देखने को मिलेगा इस कॉलेज का, और एवरेज पैकेज छः से सात लाख के अराउंड तुम्हें देखने को मिलेगा। तो इसकी आर ओ इतनी अच्छी निकल कर नहीं आती अगर मैं सीधे सीधी बात करूँ, बट इसका कैंपस काफ़ी सुंदर है, तो तुम्हें कैंपस लाइफ जो होती है, कॉलेज लाइफ होती है, वो काफ़ी शानदार देखने को मिलेगी इस कॉलेज में। बात करते हैं कैंपस फैसिलिटीज़ की, तो यार एक सौ तीस एकड़ का कैंपस है, तो उसमें सारी फैसिलिटीज़ तुम्हें टॉप नॉच देखने को मिलेगी, कहीं भी कमी तुम्हें देखने को नहीं मिलेगी, चाहे वो स्पोर्ट्स हो गया, हॉस्टल हो गया, कोई और फैसिलिटीज़ हो गई, ठीक है। बात करते हैं इसके हॉस्टल के बारे में, ठीक है। तो तुम्हारा ट्रिपल, डबल और सिंगल शेयरिंग में तुम्हें मिल जाएगा। ट्वेंटी फोर आवर्स का पावर सप्लाई तुम्हें देखने को मिल जाएगा हॉस्टल में। काफ़ी डिसेंट तुम्हें वाईफाई देखने को मिल जाएगा इस हॉस्टल में। प्योर वेजिटेरियन फूड तुम्हें देखने को मिल जाएगा इस हॉस्टल में। और काफ़ी अगर तुम फोर्थ ईयर में हो तो तुम्हें सिंगल शेयरिंग रूम भी देखने को मिल जाएगा कि अपना कोई साइड हसल या एक्टिविटी करनी है और ज़्यादा तुम्हें वो नहीं चाहिए, ठीक है। बात करें स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ की, तो तुम देख सकते हो कितना बड़ा स्पोर्ट्स फील्ड तुम्हें देखने को मिल जाएगी। बास्केटबॉल कोर्ट तो देखने को मिल जाएंगे, बैडमिंटन कोर्ट तुम्हें देखने को मिल जाएगा, क्रिकेट है, कबड्डी, टेनिस, वॉलीबॉल, जो सारे बेसिक्स होते हैं वो तुम्हें देखने को मिल जाएंगे। बात करें जिम की, तो दो जिम तुम्हें यहाँ देखने को मिल जाएंगे, एक गर्ल्स जिम और एक बॉयज़ जिम, ठीक है। और बात करें इंडोर गेम्स की, तो चेस हो गया, टेबल टेनिस हो गया, तुम्हारा कैरम हो गया, शटल हो गया, सारी चीज़ें तुम्हें देखने को मिल जाएगी इस कॉलेज के अंदर। बात करते हैं थोड़े बहुत प्रोज की, तो यार इसका जो करिकुलम है ना वो काफ़ी टॉप नॉच है, काफ़ी मतलब आई आई टी के टक्कर का है, ठीक है। और यहाँ पे स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम भी तुम्हें देखने को मिल जाता है फेलो यूनिवर्सिटी के साथ। और इस कैंपस लाइफ जो है ना वो टॉप नॉच है, जैसे मैंने तुम्हें पहले ही बताया था वीडियो में, काफ़ी अच्छा और काफ़ी खूबसूरत कैंपस तुम्हें देखने को मिलेगा। तो एकदम टॉप नॉच तुम्हें कैंपस फैसिलिटीज़ यहाँ देखने को मिलेगी। काफ़ी अच्छी वाईफाई की फैसिलिटीज़ तुम्हें देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल कैंपस काफ़ी मतलब तुम्हें कैंटीन्स वगैरह भी देखने को मिल जाएगी। तीन मेजर कैंटीन और चार माइनर कैंटीन तुम्हें अपने कैंपस के अंदर देखने को मिल जाएगी। बात करते हैं इसके थोड़ा बहुत कॉन्स की, तो यार सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस तुम्हारी मैंडेटरी है इस पर, ठीक है। और फूड जो मेस का वो इतना ओके ओके, ये इतना अच्छा तुम्हें यहाँ मेस का फूड देखने को नहीं मिलेगा। बात करें रिस्ट्रिक्शंस तुम्हें थोड़ी बहुत मिलेगी, आउटिंग्स मतलब अगर तुम बाहर जाते हो कॉलेज से तो वो वार्डन जो बैठे थे ना, जो मैंने हॉस्टल में बात करी थी, वो थोड़ी तुम्हें दिक्कत देंगे, ठीक है। और तुम्हें यूनिफॉर्म पहननी पड़ेगी। और काफ़ी जो लोकेशन है ना वो एकदम शहर से अटकर है, तो इतने आसपास हैंग आउट स्पॉट्स तुम्हें देखने को नहीं मिलेंगे। सो यही था एक detail review for Amrita Vishwa.
यार तुम्हें और मुझे कमेंट्स में बताओ और किस पे रिव्यूज़ चाहिए, ठीक है, मैं उस पर रिव्यूज़ लाऊंगा। बाकी यार अगर तुम्हें document as a PDF form या फिर एज अ पोस्ट फॉर्म चाहिए तो हमारा हमारा Instagram पे पेज भी है collegereview, उसको जाके फॉलो करो। जैसे ही वहाँ सौ फॉलोअर्स हो जाएंगे ये मैं एज अ पीडीएफ फॉर्म में डाल दूंगा, वहाँ तुम एकदम उसको ढंग से पढ़ सकते हो और तुम्हारा काफ़ी टाइम बचेगा। बाकी यार इस चैनल को मेक श्योर सब्सक्राइब टू चैनल, क्योंकि सारे collegereview जो तुम बोलोगे वो आएगा। कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, उस पर मैं नई वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय।